ऑलराइट गाइस, पिछले वीडियो में हम लोगों ने बूटस्ट्रैप की मदद से एक साइन अप पेज बनाया था। साइन अप पेज में हमने अगर कोई भी यूज़र डाल दिया, जैसे मान लो एस आई करके और एस आई करके मैंने पासवर्ड दे दिया, एस आई यूज़र नेम और एस आई पासवर्ड, तो यहाँ पर देखो मेरे पास एस आई एक और यूज़र अकाउंट बन जाएगा। ये यूज़र अकाउंट मेरा बन चुका है। अब मुझे करवाना है लॉगिन इस यूज़र को, जो कि मैं ऑब्वियसली लॉगिन फॉर्म की मदद से करवाऊंगा। और लॉगिन फॉर्म जो है वो साइन अप फॉर्म की तरह दिखेगा, बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा सिमिलर होगा। और मैं क्या करूँगा, स्टार्ट करूँगा इसको पूरा कॉपी करके और इसको पूरा पेस्ट करके। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि पूरा का पूरा साइन अप मैंने कॉपी करके लॉगिन में पटक दिया। टाइटल इसका मैं कर दूंगा लॉगिन, और ये शो अलर्ट वाला ये सब अभी छोड़ देता हूँ। अभी बनाता हूँ यूज़र नेम और पासवर्ड। तो यूज़र नेम और पासवर्ड रहेगा, कंफर्म पासवर्ड नहीं रहेगा, ठीक है। और ये साइन अप ना होके log in dot P H P को सबमिट करेगा डिटेल्स अपनी, और बाकी सब तो सेम रहेगा, ठीक है। और साइन अप की जगह लॉग इन कर दूंगा मैं। एक बार जब ये डिटेल्स सबमिट करेगा तब यहाँ पर मुझे क्या करना है, यूज़र नेम उठाना है, पासवर्ड उठाना है। यूज़र नेम और पासवर्ड उठाने के बाद मुझे यहाँ पर क्या करना है, exist is equal to false को छोड़ दो। मैं क्या करूँगा, मैं एक सीक्वल क्वेरी रन करूँगा और यहाँ पर ये मैं if, if condition हटा देता हूँ, यहाँ स्टार्ट हो रही है एंड हो रही है, इफ कंडीशन हटा देता हूँ। मैं यहाँ पर करूँगा क्या, इसको इंडेंट को थोड़ा पीछे कर देता हूँ। मैं यहाँ पर करूँगा select star from users where user name is equal to, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा डॉलर यूजर नेम, और मैं लिखूंगा यहाँ पर, मैंने यहाँ पर एक गड़बड़ कर दी है, ये सिंगल कोट यहाँ बंद होगा और ये स्ट्रिंग का डबल कोट यहाँ बंद होगा, और पासवर्ड इज इक्वल टू मैं यहाँ पर लिख दूंगा डॉलर पासवर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने बेसिकली क्या करा, एक सीक्वल क्वेरी रन कर दी और इसका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर आ जाएगा। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ डेटा अपना डेटाबेस में से, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इस क्वेरी को रन करने के बाद मैं कहूँगा कि dollar num is equal to, और क्या करूँगा, my S Q L I underscore num underscore query और dollar con sorry dollar result, और ये क्या करेगा, my S Q L I underscore num underscore query नहीं rows, sorry, my S Q L I underscore num underscore rows मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख दिया है। और यहाँ पर नम में क्या होगा, आ जाएगा कितने मेरे रिकॉर्ड्स फैच हुए हैं। अगर num is greater than one हुआ या फिर इक्वल टू वन कर लेते हैं, क्योंकि एक ही होगा अकाउंट किसी के पास, इक्वल्स टू इक्वल्स टू वन, Log in is equal to true मैं लिख दूंगा, सिर्फ इतना लिखूंगा, और यहाँ पर मैं लिखूंगा इनवैलिड क्रेडेंशियल्स, ठीक है। और जो मैंने शो अलर्ट बनाया था उसको मैं लॉग इन बना देता हूँ। Log in is equal to false था पहले, अब log in is equal to true है। और लॉग इन अगर ट्रू होगा तो मैं नीचे क्या कर दूंगा, मैं यहाँ पर कहूँगा you are logged in, you are logged in, ठीक है। तो यहाँ पर मैं वापस से आ जाता हूँ, रिलोड करता हूँ इसको। मैं हैरी और वन टू थ्री मैंने बनाया था एक अकाउंट, लॉग इन करता हूँ और यहाँ पर ये कह रहा है my S Q I underscore num rows expects parameter one to be my S Q I result. Okay, मैं देखता हूँ क्या दिक्कत है। देखो गलती तो होगी, रिजल्ट ये बेसिकली मुझसे कह रहा है कि my S Q I underscore query, मैंने इसको सीक्वल दी रन करने के लिए, my S Q I underscore num underscore rows को कह रहा है मुझे देना पड़ेगा पहला आर्ग्यूमेंट इसका, लाइन नंबर ट्वेल्व में एरर आ रहा है। तो हो क्या रहा है कि हमारी क्वेरी फेल हो रही है फॉर सम रीज़न। मैं देखता हूँ क्या प्रॉब्लम है। Select star from users where user name is equal to and okay, तो मैंने पासवर्ड का ये बंद नहीं किया, देखो सिंगल कोट, और ये डबल कोट स्ट्रिंग का है और ये सिंगल कोट इस पासवर्ड का है। तो ये देखो छोटी सी गलती ने कहाँ से काम पहुँचा दिया मुझे। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको रिलोड करूँगा, अभी कंटिन्यू करूँगा और ये देखो यू आर लॉग्ड इन आ गया, ठीक है। तो मैं अभी जो है लॉग इन हो चुका हूँ यहाँ पर। अगर मैं कुछ, कुछ भी डाल दूँ अगर, तो ये कह रहे हैं इनवैलिड क्रेडेंशियल्स, लेकिन अगर मैं सही डालूँ अपना यूज़र नेम और पासवर्ड, जैसे कि शुभम शुभम डालूँ, तो यू आर लॉग्ड इन आ रहा है। तो जहाँ पर यू आर लॉग्ड इन आ रहा है मैं क्या करूँगा, वहाँ पर सेशन स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। तो लॉग्ड इन कहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर log in is equal to true है, यानी कि आप यहाँ पर अब लॉग इन हो चुके हैं। और अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, सेशन को स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सेशन को जो है स्टार्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर लिख देते हैं सेशन अंडरस्कोर स्टार्ट, सेशन मैंने स्टार्ट कर दिया है। अब मैं यहाँ पर लिखूँगा डॉलर अंडरस्कोर सेशन और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा, मैं यहाँ पर लिख दूंगा logged in is equal to true, ठीक है। उसी के साथ साथ यूज़र नेम भी रख देते हैं और पासवर्ड तो ऑब्वियसली नहीं करते हैं यार सेट, क्यों करें यूज़र का पासवर्ड। पहली बात तो पासवर्ड हमारा प्लेन टेक्स्ट में रहेगा ही नहीं, लेकिन तब भी मैं बता रहा हूँ यूज़र नेम सेट करो, बस काम हो जाएगा। सो, हमने उसको, उसके सेशन को स्टार्ट कर दिया है, हमने लॉग्ड इन को ट्रू कर दिया है, उसके यूज़र नेम को डॉलर यूज़र नेम कर दिया है। अब एक फंक्शन बता रहा हूँ जो कि पहले मैंने आप लोगों को नहीं बताया, ठीक है, मैंने पहले आप लोगों को ये नहीं बताया, इसलिए मैं आप लोगों को अभी बता रहा हूँ, और वो है रीडायरेक्ट करने का फंक्शन, और वो है हेडर आपको लिखना है लोकेशन कोलन और उसके बाद कहाँ आप भेजना चाहते हैं यूज़र को। मैं भेजना चाहता हूँ उसको welcome dot P H P पे, और लॉगिन होगा तो welcome dot P H P पे वो चला जाएगा। तो यहाँ पर अगर मैंने हैरी हैरी लिखा तो यहाँ पर हैरी वन टू थ्री था, सॉरी पासवर्ड, तो ये देखो मैं आ गया हूँ यहाँ पर। ये मुझसे पूछ रहा है पासवर्ड सेव कर दूँगा, welcome dot P H P में आ गया हूँ। लेकिन welcome dot P H P में मैं चेक करूँगा कि क्या मेरा सेशन ऑलरेडी सेट है। अगर नहीं है तो मैं उसको लॉग आउट करा दूंगा वहीं के वहीं। लॉग आउट तो वो नहीं, लॉग इन तो नहीं ही होगा, अगर उसका सेशन सेट नहीं है तो मैं उसको लॉगिन पेज पे भेज दूंगा। मैं कहूँगा तुम लॉगिन पेज पर चले जाओ, तुम एक बिन बुलाए बराती हो, जाके तुमको अगर बुलावा नहीं दिया जाता किसी चीज़ का तो तुम क्यों आ जाते हो फंक्शन में, मतलब वो शादी वाला फंक्शन, ये वाला फंक्शन नहीं है। अब यहाँ पर लॉगिन जो है वो उसको एक रास्ता देगा आने का, वो कहेगा भाई अगर तुम्हारे पास क्रेडेंशियल्स है तो डालो यहाँ पर और आ जाओ फिर welcome dot P H P में। लेकिन अगर तुम welcome dot P H P में बिन बुलाए घुसने की कोशिश करोगे तो अंजाम अच्छा नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिकली हम ये कह रहे हैं, तो login dot P H P में एक बार लॉगिन कर लिया तो welcome पे जाएगा यूज़र, चाहे तो लॉग आउट कर सकता है वो भी हम बनाएंगे, और अगर उसको अकाउंट बनाना है तो साइन अप पे वो क्लिक कर सकता है, ठीक है। तो साइन अप अगर वो करेगा तो उसका एक नया अकाउंट बन जाएगा, लॉग इन अगर वो करेगा तो वो अपने एग्जिस्टिंग अकाउंट में घुस जाएगा, लॉग आउट करेगा तो वो अपने एग्जिस्टिंग अकाउंट से निकल जाएगा और welcome page पर सक्सेसफुल लॉग इन के बाद जाएगा। I hope clear हो गया होगा ये। तो चलो यहाँ पर क्या करते हैं, welcome dot P H P को बनाते हैं अब। और welcome dot P H P में हम क्या करेंगे, सबसे पहले पहला काम यहाँ पर हम PHP Script अपनी स्टार्ट करेंगे और सेशन को स्टार्ट करेंगे। सेशन को मैंने स्टार्ट कर दिया। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं चेक करूँगा कि क्या आप सेशन में हैं या नहीं हैं। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा if is set, अगर सेट है आपका डॉलर सेशन का लॉग्ड इन, अगर सेट है और उसी के साथ साथ या तो आपका ये लॉग्ड इन सेट होना चाहिए, ठीक है, अगर आपका सेट है और उसी के साथ साथ मैं एक काम और कर देता हूँ यहाँ पर, या फिर मैं कहता हूँ या फिर या तो सेट ना हो या dollar underscore session logged in is not equals to true, अगर ऐसा हो तो मतलब आप लॉग्ड इन नहीं हो, या तो आपका सेशन सेट ही नहीं है या फिर आपका जो सेशन है वो ट्रू नहीं है। इन दोनों ही का मतलब यह है कि आप लॉग्ड इन नहीं हो तो आपको यहाँ से भगाना पड़ेगा। Welcome dot P H P में सिर्फ वही welcome है जो लॉग्ड इन है, बाकी सब बिन बुलाए बराती को बर्तन धुला के भगा दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बेसिकली कहेंगे आप बहुत ही इज्जत के साथ location login dot P H P में चले जाओ, और location login dot P H P में भी नहीं, लॉगिन आ, मैं यहाँ पर लिखूँगा, मैंने क्या लिखा था, location welcome dot P H P में भेजा था मैंने, यहाँ पर मैं log in dot P H P में भेज दूंगा, ठीक है। तो location log in dot P H P हो जाएगी, ठीक है, सेमी कॉलन। और जैसे ही मैं ये करूँगा तो वो log in dot P H P में चला जाएगा। इसके बाद मैं Script को एग्जिट कर दूंगा, एग्जिट से जो PHP Script है वो एग्जिट हो जाती है। लेकिन, लेकिन अगर आप एक बिन बुलाए बाराती नहीं है तो नीचे हम कोड लिखेंगे जो कि आपको welcome करेगा, और welcome आपको हम करेंगे टाइटल के साथ ही। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक PHP Script लगाऊंगा और हम आपका डॉलर सेशन यूज़र नेम कुछ इस तरह से लिख देंगे, ठीक है। तो आपका welcome user name जो है हम यहाँ लिखेंगे और उसी के साथ साथ हम यहाँ पर बॉडी में भी लिख देंगे welcome और आपका यूज़र नेम, और click here to log out करके आपका कोई फंक्शन दिया जाएगा। लेकिन अभी मैं लॉग इन करता हूँ, Harry one two three log in, oops one two three Harry, okay मैंने गलती से साइन अप टू और वेबसाइट पे भेज दिया, ऐसा क्यों किया मैंने, मुझे लॉग इन पे जाना था। ओके तो लॉगिन पे मुझे लॉगिन टू और वेबसाइट इसका जो टाइटल है वो भी चेंज करना है। देखो मैंने नहीं किया, भूल गया मैं। लॉगिन टू और वेबसाइट करना है इसको, इसको रिलोड किया मैंने, हैरी और वन टू थ्री लॉगिन मैंने किया और यहाँ पर कुछ तो चल रहा है, मुझे देखना पड़ेगा क्या चल रहा है। जब मैंने लॉगिन किया तो मेरा हेडर आया welcome dot P H P पे, इसने भेजा होगा इसको, लॉग्ड इन मेरा ट्रू है। फिर उसके बाद क्या हुआ होगा, जब मैं यहाँ चला गया welcome dot P H P में तो क्या हुआ होगा, welcome dot P H P में location login dot P H P पे भेज दिया जा रहा है मुझे। अगर मेरा सेशन लॉग्ड इन सेट है, अगर मेरा सेशन लॉग्ड इन सेट नहीं है होना चाहिए, okay so this is a mistake. तो मैं कहूँगा if not of is set dollar session logged in, अगर आपका जो लॉग्ड इन है सेशन लॉग्ड इन वो सेट नहीं है या फिर आपका लॉग्ड इन ट्रू नहीं है, इन दोनों में से कोई भी एक कहानी अगर हो जाए तो आप क्या करें, log in dot P H P में रीडायरेक्ट हो जाए। अभी चल जाएगा। देखो Harry one two three log in किया, देखो welcome, और यहाँ पर कोई प्रॉब्लम है, देखता हूँ क्या प्रॉब्लम है। सेशन से ये डेटा को क्यों नहीं रिट्रीव कर पा रहा है, सेशन यूज़र नेम तो लिखा है मैंने यहाँ पर, तो क्या प्रॉब्लम आ रही है, सेशन यूज़र नेम, मैं ये देख रहा हूँ यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है। Basically PHP session user name echo लिखना पड़ेगा, एको लिखना पड़ेगा। ओके अभी आ जाएगा, देखो उसको रिलोड करूँगा मैं, देखो welcome Harry आ गया, ठीक है। और मैं सेव कर देता हूँ अपना, यहाँ पर मैंने सेव कर दिया है पासवर्ड।
साइन अप करूँगा अगर यहाँ पर लॉगिन करूँगा तो देखो हैरी और मेरा ये आ गया, लॉगिन करूँगा वेलकम हैरी। लॉगिन करा, अगर एस वन के अकाउंट से लॉगिन करूँगा, किस नाम से बनाया था अकाउंट मैंने, एस आई के नाम से बनाया था, S I S I log in किया, ये देखो मैं वेलकम एस आई यहाँ पर आ गया। और ये एस आई का भी पासवर्ड मांग रहा है सेव करने के लिए, मैं नहीं दे रहा। लॉग आउट अगर मैं करूँ तो होना क्या चाहिए कि लॉग आउट हो जाना चाहिए मैं, और मैं लॉग आउट होऊंगा तो मैं सीधे कहाँ जाऊँगा, या तो लॉगिन पे जाऊँगा या साइन अप पे जाऊँगा, ठीक है। तो साइन अप पे नहीं भेजूंगा मैं, लॉगिन पे भेजूंगा, क्योंकि कोई भी बंदा लॉग आउट कर रहा है तो वो वापस से लॉगिन ही करेगा, दोबारा साइन अप नहीं करेगा, ठीक है। सो आई होप कि ये चीज़ समझ में आ गई होगी, आप लोगों को क्लियर हो गया होगा चीज़ें ये सारी जो भी हमने डिस्कस करी हैं इस वीडियो में। सो गाइस, अगर ये playlist आपने एक्सेस नहीं करी है अभी तक बाय एनी चांस तो इसको ज़रूर कर लेना और इस वीडियो को थम्स अप ज़रूर दे देना। मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा अगर आप लोग इस वीडियो को एक थम्स अप देंगे, और इससे क्या होता है कि प्लेटफॉर्म को पता चलता है कि वीडियोस बहुत अच्छे हैं और वो आगे पुश करता है कंटेंट, इसीलिए मैं आप लोगों से कहता हूँ लाइक कर दो। सो, अगर आप लोगों ने playlist एक्सेस नहीं करी है अभी तक तो अपने लिए आप इस playlist को बुकमार्क कर लेना ताकि आप लोग स्टेप बाय स्टेप वीडियोस को देख पाएँ। मैं चाहता हूँ दिल से कि आप लोग अगर मेरे वीडियोस देख रहे हैं तो आपका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, और इन वीडियोस का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए आपको इनको सीक्वेंस में देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली ये प्रोजेक्ट देखते हैं मेरा PHP login system वाला, तो शायद आपको उतना फ़ायदा नहीं हो कि अगर आप स्टार्टिंग से देखेंगे थोड़ा टाइम लेकर, तो मैंने बहुत ही अच्छी तरह से बिल्कुल वेबसाइट कैसे काम करती है वहाँ से स्टार्ट करके और नीचे को मैंने समझाया है कि किस तरह PHP में आप चीज़ें कर सकते हैं। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, इसको बुकमार्क कर लेना, यहाँ क्लिक करके, यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.